मध्यप्रदेश के देवाज जिले में वन परिशेत्र बागली मुख्याले से 45 किलोमीटर दूर राजोर बीट अंतरगर्थ बागदी संगव मनलेश्वर आश्रम के निकट करेंट से वेस्क तेंदुआ मारने की घटना सामने आई है आरोपी गुल्लू उर्फ आजाद रामी के अनुसार मनलेश्वर धाम के निकट वह कई वर्षों से आश्रम में खेती का काम करता है उसे कुछ दिन पूर्व शेत्र में तेंदुआ दिखाई दिया उसके मन में खाल बेचकर तथा अन्य आवशेष बेचकर रुपई कमाने का लाला चाया 25 दिन पूर्व उसने आश्रम के खेत के चारो और करंट के तार बिचाए उसे पूरी तरह मालूम था रातरी में तेंदुआ यहां आएगा दो दिन की इंतजार के बाद तेंदुआ आया और करंट से मर गया मर्य तेंदुए की खाल निकाल कर अन्य आवशेष भी निकाले शेष शरीर को वही आश्रम के समीब खेत में गाड़ दिया पकड़े गए आरोपी के अनुसार म्रत तेंदुए के कुछ अंग बेतुल निवासी महकाम नामक व्यक्ति को दिये वह भी यहां मजदूरी करने आया था वन्य प्राणी सरक्षन की धारात 1922 के अंत किये गए उसे भी गिरफतार किया गया है देवास जिला वन मंडल अधिकारी पी एन मिश्रा को जानकारी लगी वह ततकार मोके पर पहुंचे और म्रत तेंदुए के आउशेश शरीर और सड़े गले मांस को निकलवाया खाते गाउं से साधिक खान की रिपोर्ट हेलो फ्र बिलकुल विना मुले